आप देख रहे हैं कंचम पी आपकी आवास इसी बीच हमारे साथ अजीत पाल जी चठा जी मोजूद हैं जो की जिला अलब संख्य मोर्चे के अध्यक्स हैं उनसे भी जानना चाहेंगे कि बीजेपी की जीत का अश्रे किसे जाता है अश्रे जी जो बीजेपी की जीत है इसका श्रे एक एक नागरिक को एक एक जंटा के एक एक वोट को जाता है जिनोंने देश हित में राष्टर हित में अपना एक-एक मत का भ्योग राष्टर हित में किया है और ये जो जीत है पूरी जनता की जीत है पूरे भारत की जीत है और खास करके सभीदों की जनता के हम इतने उत्सा से जिनोंने मत दान किया एक 45,000 वोटों से रिकार्ड जीत से रमेश कोशिक जी को यहां से जिताया तो हम एक-एक वोट को धन्यावाद देते हैं जैसे कि आज यहां पे हमारा रोड शो जशन का जलूस निकल रहा था तो जैसे जैसे जिस सडक से हम निकले लोगों में इतना उत्सा था लोग घरों से बार आके औरते घरों से बार आके गीत गाते हुए आगे से बतलब इतना मुस्करा के वो अपना वो अप दे रहे थे कि जो देखने लाएक के खुशी का मौल था तो यह जो जीत हुई है यह जन-जन की जीत है पूरे भारत की जीत है क्या लगता है आपको क्या मोदी फेक्टर अब की बार भी चला है या किसी वेक्ति विशेज को देखकर वोटिंग की गई ऐसा है जी मोदी फेक्टर चला और मोदी फेक्टर क्यों चला है मोदी फेक्टर इसलिए चला है जो मोदी जी की जन कल्यान कारी नीतियां थी जब वो एक-एक आदमी को सीधा लाव मिला है तो मोधी फैक्टर इसलिए मन में बसा है सबके ये आप जितनी नीतियां चलिये गरीव व्यक्ति के हक में जब मोधी जी की नीतियां आई तो उसी की वज़ा से मोधी के परती जो प्यार बना है जो राष्टर भगती के जजबा आया जैसे अभी पीछे पाकिस्तान को जो सबक सगाया मोधी जी ने तो मोदी जी के कारें की वज़े से मोदी जी हर दिल के अंदर बसे हुए थे और मोदी जी का फैक्टर पूरा चला है और यहां के कारेकरतों की मेनत भी रंग लाई है देखा जा रहा है लगतार जब काउंटिंग चली हुई थी कि जीत का मारजन कम होगा पचास से चालीस जारत के बीच होगा लेकिन जीत का मारजन इतना जाने की वज़े क्या है ऐसा है कि यह जो विपक्षी दलों की फवाएं थी लेकिन हम तो शुरू से मानके चल रहे थे कि जैसे हम जिस भी गाउं में परचार के लिए गए जो लोगों का प्यार मिला उत्सा मिला वो तो हमें यह लग रहा था कि डेड़ लाग के उपर उपर जीत होगी और लोगों के अंदर उत्साथ हम जिस गाउं के अंदर गए लोग आगे से मतलब मुस्कराते हुए गाना गाते हुए साथ चल दिये तो यह तो उत्साथ दिखराता यह विरोधियों की बाते दी कि मारजन कम होगा हम तो स्वस्ते की लाग डेड़ लाग से जीत होगी क्यो कोई इतना प्यार देखा था हमने प्रचार के दरान लोगों गा बी जेपी की जीत पर क्या संदेश आप जंता को देना है और गरीव व्यक्ति के मातलब एक एक चीज पर ध्यान देते हुए ये गरीव व्यक्ति की जीत है ऊहरा आधमी को ये अपना गरव से उंचा हो जाना चाहिए कि ये जो मोदी जी दुबारा आये है जो उन्होंने हमारा मान समान पहले विशो में बढ़ाया है ये अब दुगना होगा ये हमारे लिए बड़ी गोरव की बात है धन्यव ओके सब आप देख रहे हैं कंचंती आपकी आवास